आ,
हो रहा है हो रहा है छोड़िए।
कैंसिल। हाँ अब आ गए, आ गए, हो गया, रिकॉल हो गया, ठीक है,
हाँ सर, आ गए आप।
ठीक। हेलो, गुड नून। कुछ आज हम लोग डिले हो गए, अभी नेटवर्क में कुछ प्रॉब्लम हो रही है तो फिर से रिज्यूम करके हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं। आ, अभी कल हम लोग जिस टॉपिक पे थे, कल भी कुछ नेट की प्रॉब्लम आ गई थी जिस वजह से नहीं है, और बड़ा ही इम्पोर्टेंट टॉपिक था विड्रॉल फ्रॉम प्रोसिक्यूशन का, सेक्शन 321 पे। तो आप थोड़ा उसको हम लोग रिकैप करते हैं और देखते हैं। मेरी आवाज़ आप लोग तक आप पा रही है? पुष्कर, आवाज़ आ रही है मेरी? मुझे सुन पा रहे हैं आप लोग? कोई रिस्पॉन्ड करो भाई। आवाज़ आ रही है? ओके, ठीक है। तो, तो देखिए, हम लोग कल बात कर रहे थे CRPC के सेक्शन 321 पे, और हम लोग ने देखा कि एक बड़, बहुत ही जबरदस्त पावर प्रोसिक्यूटर को मिला हुआ है, लेकिन ये अनरिस्ट्रिक्टेड, ऐसा नहीं है कि ये पावर एब्सोल्यूट है, ये रिस्ट्रिक्टेड है। तो अभी क्या है कि हम, आ, इसमें जो CRPC के 321 में प्रोविज़न है, वो प्रोविज़न कहीं ना कहीं जो उसके इंटरप्रिटेशन की ज़रूरत पड़ती है, वो उतना प्रोविज़न अपने आप में कंप्लीट नहीं है, इसीलिए हमेशा उसमें व्याख्या की ज़रूरत पड़ी है। और सुप्रीम कोर्ट पे कई बार कई अवसरों पे इस पे डिस्कशन हुआ है। चूँकि ये पावर स्टेट को मिला हुआ है और स्टेट को रिप्रेजेंट करता है पब्लिक प्रोसिक्यूटर, तो अब देखना हमको ये है कि इस पे क्या-क्या question examination point of view से आते हैं, और इंटरव्यू में भी कुछ टेक्निकल पॉइंट पे इस पे वो होता है जिसका जवाब बिल्कुल सदे हुए दे पाना भी कई बार मुश्किल हो पाता है।
तो ये इसको कई पार्ट में बांट सकते हैं। अब एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से आपको देखना है कि ये इसका प्रोविजन कहाँ पे है। विड्रॉल की जब बात आती है तो पूरी CrPC में कहाँ कहाँ विड्रॉल है। ये विड्रॉल फ्रॉम प्रोसिक्यूशन है, विड्रॉल ऑफ प्रोसिक्यूशन नहीं है, पहली बात। दूसरी बात है कि केस जो एक बार इंस्टीट्यूट हो गया है, कोर्ट के दरवाजे तक पहुँच गया है, तो क्या वो वापस ले सकता है, ले सकते हैं या नहीं है। तो इसमें देखेंगे कि कुछ जगह पे कंप्लेनेंट को विड्रा करने का ऑप्शन है, जैसे 257 में देखेंगे कंप्लेंट केसेज में ओनली। फिर आप देखें कि 321 में प्रोसिक्यूटर को पावर है, तो प्रोसिक्यूटर कहाँ इन्वॉल्व होता है, स्टेट केसेज में। कंप्लेंट केस में कंप्लेनेंट को खुद पैरवी करनी होती है। इसका मतलब जो कंप्लेंट केस है उसमें प्रोसिक्यूटर उसको विड्रा नहीं कर सकता। फिर ये देखना है कि ट्रायल जो चार तरीके के होते हैं, क्या सारे चारों ट्रायल में केस विड्रा हो सकती है। तो बात 321 पे जब आएगी तो उसमें नेचर ऑफ ट्रायल चाहे जिस भी प्रकार का हो, कोई उस, उसमें रिस्ट्रिक्शन नहीं है कि किस टाइप के केसेज में ये जो है विड्रा कर सकता है प्रोसिक्यूटर। लेकिन और जगहों पे जाएँगे तो आप देखेंगे चार ट्रायल में, सेशन ट्रायल और वारंट ट्रायल में केस विड्रा करने का प्रोविजन एक्सेप्ट 321 नहीं है। फिर पूरा CrPC यदि ढूँढने की कोशिश करें तो एक सेक्शन मिलता है 224 चार्ज, कि एक चार्ज में, जैसा कि आपने सेक्शन 2 में डिफिनीशन देखा है कि चार्ज में एक हेड भी आ सकता है और कई हेड भी आ सकते हैं, यानी कि 323, 504, 307, अब 307 ट्राइबल बाई सेशन है, 323, 504 ट्राइबल बाई मजिस्ट्रेट है। एक सेशन ट्रायल केस हो गया, एक समरी ट्रायल केस हो गया या सम्मन ट्रायल केस हो गया। तो इस कंडीशंस में तो सेशन ट्रायल वारंट ट्रायल में विड्रा करने का यदि कहीं पे स्कोप है तो 321 में है। और चार्ज में जब कोई एक साबित हो गया है तो 224 में भी कुछ चार्ज को विड्रा करने का ऑप्शन है। बाकी कहीं पे भी सेशन ट्रायल और वारंट ट्रायल में नहीं है। समन ट्रायल में आपको दिखता है, समन ट्रायल में दिखता है 257 में विड्रॉल का। तो आप एक, एक, एक बड़ा क्वेश्चन कभी ये पूछ सकता है ये केवल 321 पे हम नहीं जा रहे हैं। हाँ, ये, ये आ, आ सकता है कि बिना ट्रायल को कंप्लीट किए, बिना ट्रायल को कंप्लीट किए किन किन परिस्थितियों में, किन किन सर्कमस्टांसेज में केस जो है, आ, खत्म हो सकता है। तो आप देखिए कि यानी कि खत्म होने का मतलब डिस्पोजल हो सकता है, यानी कि वो ट्रायल के बाद मेरिट पे जाके एक्विटल या कन्विक्शन होने के बजाय किसी और तरीके से उस केस का पूरा डिस्पोजल, निस्तारण हो सकता है। जैसे 321 में क्या है, कल हम लोग बात कर रहे थे कि 321 को कब यूज किया जा सकता है, तो बिफोर प्रोनाउंसमेंट ऑफ जजमेंट, निर्णय सुनाए जाने से पूर्व किसी भी समय। तो किसी भी समय में दो पार्ट हो जाते हैं उसके, एक तो बिफोर कमेंसमेंट ऑफ ट्रायल, विचारण प्रारंभ होने से पहले, दूसरा विचारण प्रारंभ होने के बाद। तो दोनों स्थितियों में किया जा सकता है। तो ये उसका एक पार्ट आया कि बिना विचारण को पूरा किए हुए कब केस का निस्तारण किया जा सकता है, केस when case जो may be dispose without completing the trial procedure. तो ये क्वेश्चन आ जाए तो आपको इसमें कई हेड दिखेंगे, उनमें से एक हेड है आपका 321। इसीलिए जो चैप्टर 24 है, आप देखिए कि इसी में से ढूंढना है, कई चीजें मिलेगी कि जब क्वेश्चन ये आए, देखिए यहाँ मिक्स नहीं करिएगा, एक अलग क्वेश्चन, बड़ा क्वेश्चन कि बिना विचारण की कार्रवाई को पूरा किए हुए कब केस का निस्तारण या डिस्पोजल हो सकता है, तो उसका एक बिंदु, एक सेक्शन केवल 321 आता है। बाकी उसमें क्या-क्या आ सकते हैं, आपने जस्ट प्रीवियस सेक्शन 320 में देखा कि केस यदि 320 में कंपाउंडिंग बनाया गया है तो बिना ट्रायल को कंक्लूड किए हुए वहां पे उसको वो डिस्पोजल हो सकता है। तो पहले नंबर पर आपको 320 दिख गया, फिर 321 दिख गया, ठीक है। एक स्थिति ये भी आ सकती है कि जिसके अगेंस्ट में चार्ज फ्रेम किया गया, जिसके अगेंस्ट में चार्जशीट आई है और वो जो है उसकी डेथ हो जाती है, तो आप देखेंगे कि केस अबेट हो जाता है, कि उपशमित हो जाता है, उपशमन, अबेटमेंट। वो अबेटमेंट, ये वो अबेटमेंट नहीं है दुष्प्रेरण वाला, ये अबेटमेंट है समाप्त होने वाला, उपशमत, उपशमन जिसमें उसकी हिंदी होती है। यानी केस कब उपशमित हो जाता है, तो जब डेथ हो जाती है एक्यूज की, तो किसके खिलाफ आप चलाएँगे केस? आप CRPC में ढेर सारे प्रोविजन है कि evidence रिकॉर्ड होने के लिए एक्यूज का प्रेजेंस जरूरी है, एक्यूज का स्टेटमेंट जरूरी है, 313 का स्टेटमेंट जरूरी है। तो ये, लेकिन प्रोविजन जब ढूंढेंगे तो अबेटमेंट का प्रोविजन केवल 394 में मिलता है। तो आप देखें कि बिना विचारण को प्रारंभ किए हुए केस के डिस्पोजल का पहला पॉइंट आपको 320 में मिल जाता है। कंपाउंडिंग मैटर में कंपाउंड हो सकता है, उस कंपाउंडिंग मैटर में दो चार्ट मिलते हैं, एक जहां पे एग्रीव्ड पर्सन को ये पावर दिया गया है कि वो उसको माफ कर दे, अपनी कंसेंट दे दे, दूसरा जहां पे थोड़ा नेचर उसका गंभीर है, जिसका ट्रांजैक्शन वो केवल एग्रीव्ड पार्टी के मर्जी पे नहीं है, उसकी दया पे नहीं है, तो वहां कोर्ट इन्वॉल्व हो जाती है कि हाँ, कि वहां पे जब वो परमिट करेगी तभी आप जो है वो केस कंपाउंड होगा। तो 320 मिला। फिर 321 में पब्लिक प्रोसिक्यूटर ही केस वापस ले ले। केस में पार्टी क्रिमिनल केसेज में अनिवार्य पार्टी क्या है, state versus ABCD, ABCD versus state. तो स्टेट का रिप्रेजेंटेटिव पब्लिक प्रोसिक्यूटर केस को विड्रा कर ले, तो दूसरा पॉइंट हो गया। तीसरा आप देखते हैं कि जहां पे डेथ हो गया एक्यूज का, अब इस डेथ वाले में जब आप प्रोविजन ढूंढेंगे तो ये अबेटमेंट का जो प्रोविजन है वो केवल तीन सौ चौरानवे है, वो भी केवल अपील में है कि अपील के हुआ है उसमें उसकी डेथ हो जाती है तब वो केस अबेट होगा, बाकी में ट्रायल में वो कहीं प्रोविजन नहीं है। लेकिन पूरी CRPC का जो बुनावट है, जैसे वो बनाया गया है, उसमें बिना एक्यूज के जिंदा रहते केस जो है चल नहीं सकता। हाँ, एक स्थिति बन सकती है कि ट्रायल के किसी स्टेज में एक्यूज की डेथ हो जाती है और CRPC ये कहती है कि वो एक्यूज के घर वाले ये चाहते हैं कि नहीं, कोई जस्ट डिसीजन है, उन्हें विश्वास है कि उसमें न्याय होगा, तो वो केस को प्रोसीड करने के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो यानी कि मैंडेटरी प्रोविजन नहीं हुआ कि डेथ हो गई तो केस अबेट हो जाएगा। तो अबेटमेंट उपशमन का प्रावधान केवल 394 में दिखता है। फिर एक दिखता है आपको समन केसेज में कि प्रोसीजर को स्टॉप कर दो। दो सौ अंठावन, दो सौ अंठावन में आप देखिए कि मजिस्ट्रेट को एक एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी पावर मिला हुआ, वर्ड ये यूज नहीं हुआ एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी, लेकिन ये है कि वो उसके सेटिस्फैक्शन पे है, वो समन केसेज में 258 के रिक्वायरमेंट को पूरा करते हुए उस प्रोसीजर को ही स्टॉप कर सकता है। और हाई कोर्ट कहती है कि देख लीजिए पेटी नेचर के जो मामले हैं, छोटे मामले हैं और जिसमें केस चलाना जरूरी नहीं है, उसको आप रोक दीजिए, ख़त्म करिए। तो प्रोसीजर वहाँ पे स्टॉप 258 में स्टॉप हो जाता है, तो वहीं पे वो, वो आप जानते हैं कि चार्ज फ्रेम हुआ है तो एक्विटल होगा, चार्ज फ्रेम नहीं हुआ तो डिस्चार्ज का उसका इम्पैक्ट होगा, प्रभाव होगा। फिर आप एक और प्रोविजन आता है CRPC में कि कई मामले में एक्यूज्ड एब्सेंस है, नहीं उपस्थित हो रहा, हाजिर नहीं हो रहा है, तो भी केस खत्म हो सकता है। लेकिन ये प्रोविजन यदि एक्यूज नहीं भी आता है, चूंकि केस स्टेट केस है, क्राइम से रिलेटेड है, क्राइम सोसाइटी के अगेंस्ट होती है, तो वारंट ट्रायल में और सेशन ट्रायल में ये पोजीशन नहीं है। एक्यूज्ड यदि प्रस-, आ, नहीं भी हाजिर हो रहा है तो भी केस चल सकता है, जैसा कि 299 में आप लोगों ने देखा। वो डिले हो सकता है, पड़ा रहेगा प्रोसीजर कंप्लीट करके, जब पकड़ा जाएगा वो तब उसमें डिसाइड होगा, लेकिन केस नहीं खत्म होता सेशन ट्रायल वारंट ट्रायल में। कंप्लेंट केस में 249 है कि यदि परिवादी नहीं हाजिर होता है तो उस कंडीशन में केस समाप्त भी हो सकता है। 249 के इंग्रेडिएंट पे हम लोग चर्चा कर चुके हैं, तो ये हो गया आपका। और पांचवा आता है पार्डन, जो सह अपराधी को क्षमादान, 306, 7, 8 में। तो ये पांच ऐसे बिंदु हैं जिनको आपको रखना और इसके एक एक बिंदु को, बड़ा सवाल आया तो इसको शॉर्ट में आप मेंशन कर करके इसमें लिख सकते हैं। और इस पॉइंट एक नज़रिया आपका ये बन जाना चाहिए कि ये कभी क्वेश्चन आया तो हमको इसमें इन छह बिंदुओं पे जवाब को लिखना है। जो टाइम अलाटेड होगा, जितना टाइम उसको देना चाहिए जेन्युइनली, उतना में हमको अपने सवाल को लिख डालना है। तो बेसिक चीज़ है कि इन छह तरीकों में बिना विचारण को पूरा कंप्लीट किए हुए केस को डिसाइड किया जा सकता है। 320, 321, 258।
two, two forty nine, two fifty six, three ninety four, तीन सौ छः सात आठ, तो ये है। तो अब इसका एक पार्ट 320 पे हम लोग पहले देख चुके हैं, 256, 249, 258 ये पहले देख चुके हैं, 224 पहले देख चुके हैं, 306, 307, 308 देख चुके हैं। अब इसमें से एक टॉपिक जो बचा है 321 और 394 पे आगे चर्चा करेंगे। तो आप देखिए कि अब हम क्या हुआ, कुछ डिस्टर्ब चल रहा है क्या? आवाज आ रही मेरी? तो बीच में ये क्या क्या दिखा रहा है इसमें? अच्छा ठीक है, तो संजय जी आवाज आ रही है। तो अब देखते हैं कि अब विड्रॉल फ्रॉम प्रोसिक्यूशन में क्या-क्या क्वेश्चन बन सकते हैं। विड्रॉल फ्रॉम प्रोसिक्यूशन का प्रोविजन कहाँ है? 321 में। विड्रॉल ऑफ प्रोसिक्यूशन में विड्रॉल कौन कर सकता है? 321 में प्रोसिक्यूटर किया। प्रोसिक्यूटर कौन है? तो प्रोसिक्यूटर CrPC में डिफाइंड है, और जब डिफाइंड है उसके प्रोविजन, उसके अपॉइंटमेंट की बात आती है तो 24, 25 और 25 ए में आपको दिखता है। तो ये 24, 25 और 25 ए के पब्लिक प्रोसिक्यूटर, चाहे वो पब्लिक प्रोसिक्यूटर की कैपेसिटी में हो, चाहे स्पेशल पब्लिक प्रोसिक्यूटर की कैपेसिटी में हो, या एपीपी असिस्टेंट पब्लिक प्रोसिक्यूटर की कैपेसिटी में हो, ये तीन ये हो गया। अब ये है कि क्या ये पब्लिक प्रोसिक्यूटर के इसके अपने डिस्क्रिप्शन पे डिपेंड करता है केस को वापस कर लेना, कि कोई मेरिट देखना है, कोई चेक करने वाला है, तो डिस्क्रिप्शन इनका विवेक संगत होना चाहिए। तो इसका, इसको चेक करने का तरीका है कि कोर्ट जब कंसेंट देगी, परमिट करेगी, तभी वो केस विड्रा हो सकता है, अदरवाइज नहीं। फिर प्रोविजन में ये भी आया कि यदि सेंट्रल गवर्नमेंट से रिलेटेड कुछ मैटर है तो सेंट्रल गवर्नमेंट का फिर उसमें परमिशन चाहिए। फिर स्टेट, चूंकि CrPC कंकरेंट लिस्ट समवर्ती सूची का विषय है जिसपे कानून सेंट्रल गवर्नमेंट ने बनाया हुआ है, पार्लियामेंट ने बनाया हुआ है, तो इसी पे समान रूप से कानून बनाने का अधिकार स्टेट को भी है। तो UP स्टेट में ने भी, कई स्टेट ने किया है, UP स्टेट ने भी कहा है कि हाँ उनका अपना मैटर होगा स्टेट से रिलेटेड, तो उसमें स्टेट गवर्नमेंट की भी परमिशन जरूरी है। तो पब्लिक प्रोसिक्यूटर के ये हो गया। अब एक क्वेश्चन आता है कि ये जो पब्लिक प्रोसिक्यूटर विड्रॉल का एप्लीकेशन देता है और उस पर जो भी वर्क करता है ये किस नेचर का होता है। तो यहाँ हमको बिल्कुल ध्यान रखना है कि ये एग्जीक्यूटिव नेचर का वर्क है, जुडिशियल नहीं है। फिर ये आता है कि इसके डिस्क्रिशन का क्या आधार होगा, क्या आधार CRPC में वर्णित है, तो कोई आधार नहीं दिया हुआ। लेकिन जो तमाम केसेज देखा हम लोग ने, राम नरेश पांडे का, शिवनंदन पासवान का, आर के जैन का, अब्दुल करीम का, और ढेर सारे केसेज हैं इस पे। कल हमने केसेज आपको वो भी किया था। तो शिवनंदन पासवान इस पर 1983 और फिर बाद में इसका रिव्यू होके 87 में, ये लैंडमार्क डिसीजन है। तो अब इस डिसीजन में ये बताया गया कि पब्लिक प्रोसिक्यूटर को ये नहीं है कि स्टेट गवर्नमेंट ने कह दिया तो वो डाल देंगे। वो जब स्टेट गवर्नमेंट का डायरेक्शन है, आर्डर है, उसके बावजूद भी पब्लिक प्रोसिक्यूटर को दो चीज़ करना है, वो गुड फेथ में काम करेगा और अपना माइंड अप्लाई करेगा। यानी कि एज ए पोस्ट ऑफिस कि स्टेट गवर्नमेंट ने दिया या सेंट्रल गवर्नमेंट ने दिया और वो उन्होंने कोर्ट में डाल दिया कि साहब सरकार ने कहा है इसलिए इसको वापस कर दीजिए, नहीं, वो स्वतंत्र रूप से निर्णय लेगा। आल्दो वो स्टेट का एजेंट है, एजेंसी है, उसके बावजूद भी वहाँ पे उसको स्वतंत्र रूप से डिसीजन लेना है। तो वहाँ पे गुड फेथ में होना चाहिए और अपना माइंड अप्लाई करना चाहिए। अब यह है कि किन तरह के मामलों में लिया जाना है CRPC नहीं बताती, लेकिन जो जुडिशियल डिसीजंस हुए हैं उससे ये आया है कि जहां पब्लिक इंटरेस्ट है, पब्लिक पीस है, पब्लिक ऑर्डर है, तो उन कंडीशंस में ही विड्रॉल के परमिशन दिया जाना चाहिए। एक और भी इसका डायमेंशन है कि केस को चलाने के बाद कई बार इस पर डिस्प्यूट हुआ, लेकिन आप देखिए आर के जैन के मामले में ये कहा गया कि केस को चलाने में यदि सफलता मिलने की संभावना अत्यंत क्षीण है तो उस स्थिति में भी केस को प्रोसिक्यूटर विड्रॉ कर सकता है और कोर्ट परमिट कर सकती है। तो ये ग्राउंड वो भी हुआ। आपने देखा कि जब पहला जहाँ से स्टार्ट हमने किया कि आखिर इसका पर्पज क्या है, ऑब्जेक्ट क्या है, क्यों दिया गया। जब केस चलाना है और इसके लिए CRPC में प्रोविजन दिया हुआ है तो एक बार जब तुमने स्टार्ट कर दिया तो क्यों वापस लोगे? इसलिए कि परफेक्शन कहीं पे भी नहीं है। चूंकि बनाने, कानून बनाने वाले भी मनुष्य हैं, उसका पालन करने वाले भी मनुष्य हैं और उस कानून का उल्लंघन करने वाले भी मनुष्य हैं। किस तरह के हालात में, किस तरह की परिस्थितियों में किया गया है, कैसी विवेचना हुई है, कैसा डिसीजन हुआ है, ये सब भी मायने रखता है कि केस चलाने में पब्लिक का भला है या केस को यहाँ पे इसी स्टेज पे ख़त्म कर दिया जाए उससे पब्लिक गुड ज़्यादा लाभान्वित होगा। तो इन कंडीशंस में एक तरह से करेक्शनल पावर कि कहीं कोई त्रुटि रह गई है तो उसका निदान किया जा सके, और दूसरा कहीं छोटे और बड़े हित में, स्मॉल और लार्जर इंटरेस्ट में से सिलेक्ट करना पड़े तो लार्जर इंटरेस्ट को लेना है। स्टूडेंट किसी यूनियन के इन्फ्लुएंस में, एजिटेशन में भाग लेते हैं, केसेज हो जाते हैं, धरना प्रदर्शन, पुतला फूकने का, तो स्टेट का जो मेन प्राइमरी वो है कि स्टेट स्मूथ रूप से काम करे, सबके को प्रोटेक्ट कर सके, सोसाइटी में कोई फियर ना हो, डर ना हो, लॉ एंड ऑर्डर मेंटेन हो, तो इसलिए उनके पे केस हुआ। लेकिन दूसरी तरफ ये हुआ कि केस चला, कई साल केस चलेगा और उसके बाद ये इनको सज़ा हो जाएगी, जेल हो जाएगी, इनका फ्यूचर बर्बाद हो जाएगा। तो पब्लिक, तो स्टेट का सिटीजन वो भी है जिसने कानून का तोड़ा है, तो उसमें फिर बैलेंसिंग देखनी पड़ती है कि किसमें क्या, कौन पब्लिक इंटरेस्ट किसमें है। तो दो तरह के पब्लिक इंटरेस्ट में से डिसीजन लेना पड़ता है और यही डिसीजन लेने में गुड फेथ की आवश्यकता पड़ती है और पब्लिक प्रोसिक्यूटर को अपना माइंड वहाँ अप्लाई करना पड़ता है, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ये कहती है कि पब्लिक प्रोसिक्यूटर क्या होता है, मिनिस्टर ऑफ द कोर्ट होता है, एक तरह से न्यायालय का न्याय मंत्री होता है और उसको न्याय के लिए कार्य करना चाहिए। तो मिनिस्टर ऑफ द कोर्ट होने के वजह से उसका ये काम है कि वो सही ढंग से कोर्ट को भी एडवाइस करे और सारे फैक्ट सही सही ढंग से लाए। तो पब्लिक प्रोसिक्यूटर, अब आप देखिए पब्लिक प्रोसिक्यूटर केस को जो वापस ले रहा है, किसी एक्यूज के अगेंस्ट में केस है, तो यदि एक्यूज के अगेंस्ट में केस खत्म हो जाएगा तो उसके लिए तो बहुत अच्छी बात होगी। तो जो उसका इंटरेस्ट है, अब वो पब्लिक प्रोसिक्यूटर का भी इंटरेस्ट हुआ, दोनों इंटरेस्ट मर्ज कर गए। तो ऐसी कंडीशंस में जो एग्रीव्ड है विक्टिम का क्या रोल होगा? तो यहीं पर लोकस स्टैंडाई का क्वेश्चन आता है कि स्टेट के बिहाफ पे, स्टेट के रिप्रेजेंटेटिव प्रतिनिधि के रूप में पब्लिक प्रोसिक्यूटर काम कर रहा है, तो केस को कंडक्ट करना चाहिए, कंप्लीट करना चाहिए और विक्टिम को न्याय दिलाना चाहिए। लेकिन अब वो बजाय इसके केस को वापस ले रहा है, तो विक्टिम को क्या कोई रेमेडी है? तो कोई प्रोविजन 321 पे नहीं है, पूरी CrPC में नहीं है कि यहाँ पे वो हो सकता। अब यहाँ एक टेक्निकली ये देखते हैं कि CrPC में पहले 301 और 302 में देखें कि 301 में पब्लिक प्रोसिक्यूटर परमिट कर सकता है और विक्टिम या एग्रीव्ड अपना एक काउंसिल इंगेज कर सकता है जो पब, लेकिन वो पब्लिक प्रोसिक्यूटर के सुपरविजन में ही काम कर सकता है। 302 में कोर्ट परमिट कर सकती है कि हाँ आप अपना वकील रख सकते हैं, लेकिन जब पब्लिक प्रोसिक्यूटर केस को विड्रॉल करने का एप्लीकेशन दे रहा है तो जो ये प्राइवेट काउंसिल विक्टिम तरह से इंगेज हुआ वो तो उसके सुपरविजन में ही काम कर सकता था। तो अब ये दो पार्ट नहीं हो जाएंगे कि वो एक केस कंडक्ट करने के लिए पैरवी करे और पब्लिक प्रोसिक्यूटर केस को वापस लेने के लिए वो करे। तो इसीलिए शिवनंदन पासवान और राम नरेश पांडे, आर के जैन और तमाम केसेज में ये परमिट किया गया कि जो विक्टिम है, एग्रीव्ड है, वो भी इंटरवेन कर सकता है और उसमें लोकस स्टैंडाई का टेक्निकल फार्मूला नहीं लागू किया गया, लेकिन क्लियर कट कोई इस पे प्रोविजन नहीं है, बट केस LAW की मदद से यह है कि वो कर सकता है। तो अब मान लो विड्रा करने की परमिशन भी मिल गई है, तो क्या वो विक्टिम उसको चैलेंज कर सकता है? तो ध्यान रखना है यहाँ पे कि 321 के आर्डर के अगेंस्ट में अपील नहीं होती।
तो क्या हो सकता है कोई दूसरा उपाय? तो 321 के आर्डर के अगेंस्ट में रिवीजन हो सकता है। और ये रिवीजन कहाँ होगा, ये देखेंगे 397 में सेशन कोर्ट या हाई कोर्ट में रिवीजन हो सकता है। और यहाँ पे विक्टिम भी उसके रिवीजन के लिए अप्लाई कर सकता है। अब एक क्वेश्चन ये आता है, एक्यूज का क्या लोकस, क्या एक्यूज उसमें अपीयर हो सकता है? पब्लिक प्रोसिक्यूटर ने डाला और वो यूँ ही सरकारी आदेश है, सरकार ने जियो किया हुआ है, आदेश दिया हुआ है, और उसको आदेश को कॉपी लगा दिया और कह दिया कि सरकार ने आदेश दिया, हम इसलिए मुकदमे को वापस लेते हैं, इसमें लोकहित है और लोकहित को हम डिफाइन नहीं कर पा रहे हैं। तो एक्यूज कूदता फादता आया और कहे कि साहब ये तो मेरे ही बारे में फैसला होने वाला है, तो क्यों नहीं मुझे भी सुन लिया जाए। तो यहाँ लोकस का क्वेश्चन एराइज करता है, तो यहाँ कोर्ट कर सकती नहीं, आपका कोई लोकस नहीं है, आप इसमें इंटरवेन नहीं कर सकते। तो आपका ये पहलू भी आ, वो रहा। फिर हमने जैसा कहा कि स्टेट केस के विड्रॉल की बात है 321 में, कंप्लेंट केस के विड्रॉल की नहीं है। कंप्लेंट को में प्रोसिक्यूटर कंप्लेनेंट होता है या उसका अधिवक्ता होता है, पब्लिक प्रोसिक्यूटर नहीं होता। तो इस कंडीशन में कंप्लेंट के विड्रॉल का प्रोविजन इसमें 321 में नहीं। ये कहाँ पे है? न तो वारंट ट्रायल में है, न सेशन ट्रायल में है, ये सम्मन ट्रायल में आपको 257 में मिल सकता है। तो इस पे आपका ये है। तो क्वेश्चन में आपका देखिए कि ये है कि ऑब्जेक्ट क्या है, पर्पस क्या है, विड्रॉल कौन कर सकता है, किन लोगों के खिलाफ किया जा सकता है, किन मामलों में किया जा सकता है, और किस स्टेज पे किया जा सकता है, और क्या-क्या इसके लिए कंडीशंस हैं। तो कंडीशंस में पहले नियम का आपको परीक्षण करना चाहिए कि 321 में पब्लिक प्रोसिक्यूटर जजमेंट सुनाने से पहले डाल सकता है, ये कंडीशन हुआ है, यानी जजमेंट सुनाने के बाद नहीं डाल सकता, अपील में नहीं डाल सकता, रिवीजन में नहीं डाल सकता। खारिज किया है तो उसका अपील रिवीजन कर सकता है और वहां पे बहस कर सकता है कि हाँ ये विड्रा कर किया जाना चाहिए। दूसरा, कोर्ट का कंसेंट जरूरी है। तीसरा, स्टेट सेंट्रल गवर्नमेंट या स्टेट गवर्नमेंट से रिलेटेड मामले हैं तो उनका परमिशन भी रिक्वायर्ड है।
तो ये आपके कंडीशंस हो गए। अब एक आता है कि डिस्क्रिशन पब्लिक प्रोसिक्यूटर पे को आप विवेचित करिए। तो डिस्क्रिशन में आपको क्या देखना है कि वो पब्लिक गुड में काम करेगा, क्यों करेगा, क्योंकि वो मिनिस्टर ऑफ द कोर्ट है और वो केवल स्टेट का एजेंट मात्र नहीं है। ठीक है, public good, public peace, public policy यदि प्रमोट कर रहा हो सकता है तो उस ग्राउंड उसको बना सकता है। या आप देखिए कि मुकदमा चलने के बाद पूरी क्षीण संभावना है कि वो समाप्त हो जाएगा, तब कर सकता है। क्यों? यहाँ पे भी एक पब्लिक इंटरेस्ट है, आपको इसको एक्सप्लेन करना पड़ेगा कि ये स्टेट की पॉलिसी है कि मुकदमे कम से कम होने चाहिए, ये लोकहित में है कि मुकदमेबाजी का अंत होना चाहिए। तो एक पब्लिक इंटरेस्ट यहाँ पे भी है कि केस चलने लायक नहीं है तो इसको खत्म करो, इसमें पब्लिक गुड ही है। तो आपका यह है। फिर पब्लिक प्रोसिक्यूटर इंटरव्यू में पूछ सकता है कि क्या बीइंग ए पब्लिक प्रोसिक्यूटर आपको गवर्नमेंट ने कहा कि तुम इस केस को विड्रा करो, तो आप अपना इंडिपेंडेंट माइंड अप्लाई करके क्या मना कर सकते हैं? अब ये बड़ा कठिन काम है। भाई स्टेट ने यदि आर्डर किया है तो आपको मानना ही पड़ेगा, नहीं मानेंगे तो आपके डिपार्टमेंटल प्रोसीडिंग आपके अगेंस्ट में होगी, आपको हटाया भी जा सकता है। जो सरकारी आदेशों का पालन नहीं करेगा तो क्यों सरकार की नौकरी में रहेगा? सरकार के लिए, सरकार उसके लिए पैसे क्यों खर्च करेगी? लेकिन जो सुप्रीम कोर्ट की LAW है उसके हिसाब से, जैसे एक केस में क्या हुआ कि स्टेट गवर्नमेंट ने पब्लिक प्रोसिक्यूटर को ऑर्डर किया, पब्लिक प्रोसिक्यूटर ने अपने डिपार्टमेंट को, डायरेक्टर को केस बताया कि ये मेरे ओपिनियन में ये केस जो है वापस लेने लायक नहीं है और कई केसेज इस तरह से अफेक्टेड होंगे। तो फिर डायरेक्टर प्रोसिक्यूशन ने गवर्नमेंट को बकायदा लेटर लिखा कि हमारा पब्लिक प्रोसिक्यूटर की ये ओपिनियन है, मेरी भी ये ओपिनियन है और ये केस इसमें वापस लिए जाने लायक नहीं है। तो बाद में स्टेट गवर्नमेंट को उसको फॉलो करना पड़ा और उस पर परमिट करना पड़ा कि जो एप्लीकेशन इसने डाला है विड्रॉल का एप्लीकेशन, उसको नाट प्रवेश करके उसको वापस लेने का। तो उस पर भी क्या हुआ कि कोर्ट में केस चली और आगे तक गया सुप्रीम कोर्ट तक कि मजिस्ट्रेट ने कहा कि नहीं, आपने एक बार दे दिया तो वापस नहीं ले सकते। तो उसमें कहा नहीं, वो एप्लीकेशन दे सकता है तो उसको वापस लेने का भी एप्लीकेशन डाल सकता है। ठीक है। अब एक इसका पहलू कल हमने मेंशन तो किया था, पर उसको स्पेसिफिकली आप भी जान लीजिए कि जो लोकस स्टैंडाई है उसमें क्या पब्लिक प्रोसिक्यूटर के अलावा कोई प्राइवेट अधिवक्ता अपना वकालतनामा लगा सकता है पब्लिक की तरफ से। तो देखिए, शिवनंदन पासवान में ये कहा गया था कि पब्लिक पे एट लार्ज अफेक्ट होने वाला है तो वो भी इंटरवेन कर सकती है। और बाराबंकी में एक केस में टेररिस्ट के अगेंस्ट में केस विड्रॉल का आर्डर हुआ गवर्नमेंट से, पब्लिक प्रोसिक्यूटर ने केस डाला था, तो पब्लिक प्रोसिक्यूटर अपनी तरफ से कोशिश कर रहे थे केस वापस लेने का, लेकिन वहाँ के अधिवक्ताओं ने लगभग 40-50 एडवोकेट्स ने अपने जो है वकालतनामा उसमें लगाए थे और केस को भी अपोज किया था, और वो केस वहाँ बाराबंकी सेशन कोर्ट से विड्रॉल का एप्लीकेशन खारिज हुआ था और फिर हाई कोर्ट तक गया था और हाई कोर्ट से भी वो कंफर्म हुआ वो ऑर्डर। तो ये आपके डायमेंशंस है। अब ये क्वेश्चन 321 में मिलता है कि जब एक केस विड्रा करने का परमिशन मिल गया, कोर्ट ने दे दिया, तो इसका इफेक्ट, इसका प्रभाव क्या होगा, कॉन्सिक्वेंसेज, इसके परिणाम क्या होंगे। तो आप जानते हैं कि इसको दो तरीके से देखना होता है कि क्या चार्ज फ्रेम हो गया है या नहीं। चार्ज यदि फ्रेम हो गया है तो उसका सीधा सा इम्पैक्ट होता है कि वो एक्विटल हो जाएगा, और चार्ज फ्रेम नहीं हुआ तो डिस्चार्ज हो जाएगा। लेकिन कुछ ऐसे केसेज भी हो सकते हैं, जैसे समन केसेज में चार्ज फ्रेम करना नेसेसरी नहीं है, तो वहाँ पे क्या होगा इम्पैक्ट, तो वहाँ पे एक्विटल होगा, क्योंकि समन ट्रायल में डिस्चार्ज का स्टेज नहीं है कोई भी, वहाँ तो या तो एक्विटल होता है या कन्विक्शन होता है। वारंट ट्रायल में, सेशन ट्रायल में डिस्चार्ज, एक्विटल और कन्विक्शन, तीन ऑप्शन, तीन तरह के परिणाम दिखते हैं। यहाँ पे दो, तो चार्ज जहाँ पे फ्रेम है वहाँ एक्विटल, चार्ज नहीं फ्रेम हुआ और उसके पहले विड्रा किया है तो डिस्चार्ज, जहाँ चार्ज का प्रोविजन ही नहीं है तो वहाँ एक्विटल। तो और चार्ज फ्रेम कर दिया गया तो भी एक्विटल। तो इस तरह से इसके कॉन्सिक्वेंसेज हो गए। तो 321 पे ये है, किसी का कोई 321 पे और कोई क्वेश्चन हो तो आपको ये देखना है। और कोर्ट का तो कंसेंट भी कोर्ट को ही आर्डर करना है, और उसका आर्डर यदि अलाउ करता है तो वो कंसेंट है, नहीं अलाउ करेगा तो फिर वो अलाउ नहीं है, डिसकंसेंट है। तो कंसेंट उसकी तो नेसेसरी है ही। और आपके UP में भी जो गवर्नमेंट के कंसेंट की बात है तो सेंट्रल गवर्नमेंट का पहले से ऑलरेडी प्रोविजन है, स्टेट गवर्नमेंट के लिए UP गवर्नमेंट का भी इसमें आ, वो ये है। तो ओके, अब डिस्चार्ज का क्या इम्पैक्ट होता है ये आपको पता ही है। डिस्चार्ज कहाँ कहाँ है तो आप देखेंगे, जैसे ये संजय जी ने लिखा है, सेशन के मामलों में 227 में, वारंट ट्रायल में टू फोर्टी, अ, टू थर्टी नाइन में है। और वारंट ट्रायल भी दो तरीके के होते हैं, स्टेट केस में 239 में है और कंप्लेंट केस में 245 में है। तो इस तरह से आप तो कोई any question about withdrawal from prosecution, आप लोग मेरे ख्याल से, अ, प्र-, इस पे 321 पे क्वेश्चन, उम, अटेम्प्ट हो जाने चाहिए आपको। अब आते हैं, अब छोटी छोटी चीज़ें हैं, 322, 323, 324, 25, 26, 27। तो इनमें से 323 और 325 वो ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। और, अ, जो प्रॉब्लम के पॉइंट ऑफ व्यू से भी है, इंटरव्यू के भी पॉइंट ऑफ व्यू से है, और जनरल आपके, अ, अ, इंटेलिजेंस के लिए भी ज़रूरी है। बाकी प्रोविजंस से भी, जैसे ओपन कोर्ट की बात कहाँ आई है तो 327 में कि कोर्ट टू बी ओपन, न्यायालय खुला होगा। क्रिमिनल कोर्ट हमेशा ओपन कोर्ट मानी जाती है, अनलेस कि कोई स्पेसिफिक प्रोविजन नहीं है या कोर्ट ने कोई आदेश नहीं किया है कि तुम मेरे कोर्ट रूम में, कैंपस में नहीं आओगे। तो अब उसमें 321 के बाद 322 में और 323, ये दोनों में एक तरह से लगते हैं, लेकिन दोनों में फर्क है। 322 में क्या है कि आप देखिए, 322 कहता है कि जिन मामलों का निपटारा मजिस्ट्रेट नहीं कर सकता, यानी जिन केसेज को during inquiry, during trial dispose करने वो मजिस्ट्रेट साहब को लगता है कि वो इनके द्वारा वो केस डिस्पोजल नहीं हो सकता, तो फिर उस कंडीशन में उनको क्या करना चाहिए? उसके लिए 322 में है। 323 में यह है कि मजिस्ट्रेट इंक्वायरी या ट्रायल कर रहा है और उसमें उसको लगता है कि नहीं ये केस तो मामला गंभीर है, ये तो ट्राइबल बाय सेशन का मामला है, तो 300 ड्यूरिंग, देखिए कमिटल प्रोसीडिंग 209 में दिया हुआ है, सत्र में सुपुर्द करने की प्रक्रिया 209 CRPC में दी गई है, लेकिन जब एक बार विचारण प्रारंभ हो जाता है और उसके मध्य में न्यायालय को, मजिस्ट्रेट को ये लगता है कि नहीं ये तो सत्र सुपुर्द होने लायक मामला है, ट्राइबल बाय सेशन कोर्ट का ऑफेंस है, बनता है, तो वो सेशन ट्रायल, जैसे मान लीजिए कि 323, 324, 504, 506, 452 का केस मजिस्ट्रेट की कोर्ट में शुरू हुआ और 324 का जो चोट है वो शार्प वेपन जो है इंजरी है और किसी घातक हथियार से कारित की गई है। चोट का जो नेचर है इंसाइज्ड वुंड है, जिससे ये लगता है कि इससे जान भी जा सकती थी और जिसने अटैक किया है उसका इंटेंशन केस में ये साबित हो जाता है कि ये उसको मारना चाहता था और ये इंसाइज्ड वुंड आई है 324। तो 324 को प्रोसिक्यूटर जो है इन अपने जो स्टेटमेंट हुआ है उसके आधार पे मेडिकल evidence को कोट करते हुए एक एप्लीकेशन देता है कि 216 में आप चार्ज इसमें अल्टर करिए 307 में, और कोर्ट ये पाती है कि 307 का मैटर है, तो वो केस को 307 का ट्रायल वो कर नहीं सकते हैं, तो वो सेशन में उसको कमिट कर देते हैं। या जैसे मान लीजिए कि केस में 25 आर्म्स act का केस है और 307 का केस है, 307 वाला केस जो है चला गया कमिट होके सेशन कोर्ट में और 25 आर्म्स act का मुकदमा रह गया। बाद में पता लगता है कि नहीं ये केस तो उस क्राइम नंबर से जुड़ा हुआ है 307 वाले से, और आईओ भी एक ही है और मटेरियल भी उसमें जो है जो हथियार बरामद हुआ है जिसका इस्तेमाल किया गया है उसकी केस प्रॉपर्टी है। तो मजिस्ट्रेट साहब ये मेंशन करते हुए कि ये such and such crime number 307 का से ये कनेक्टेड है, उसी का ये केस प्रॉपर्टी है बरामद शुदा ये तमंचा, इसलिए इसको मेरे ओपिनियन में और स्टेशन में उसी के साथ विचारित किया जाना न्याय संगत होगा, तो वो 323 की मदद से क्या करेंगे कि केस को ट्रांसफर कर देंगे आ, सेशन कोर्ट में, यानी केस कमिट हो जाएगी। तो एक तरफ 209 हुआ और दूसरी तरफ 323 हुआ। लेकिन तीन सौ नौ, दो, दो सौ नौ और 323 से पहले 322 भी है। 322 में भी यदि मजिस्ट्रेट पाता है इंक्वायरी या ट्रायल के दौरान कि ये उसके द्वारा प्रिजम्पशन किया जा सकता है कि, कि उसको इस केस को ट्रायल करने का अधिकार नहीं है, या इस केस को इवन ट्रायल की बात छोड़िए कमिट करने का भी अधिकार नहीं है, या उसको लगता है कि ये मैटर जो है ये दूसरे मजिस्ट्रेट के ज्यूरिसडिक्शन में आने वाले थाने से संबंधित है और उसको ट्रायल के लिए दिया जाए या कमिटल के लिए दिया जाए, या उसको इन सब बातें नहीं है फिर भी उसको लगता है कि इसका ट्रायल सीजीएम के द्वारा होना चाहिए, तो क्या करेगा, पहला काम करेगा कि जिस स्टेज पे प्रोसीडिंग है वहीं पे उसको रोक देगा और रोकने के बाद एक रिपोर्ट समरी बनाएगा और समरी के साथ अपना एक रिपोर्ट देते हुए सीजीएम को वो केस ट्रांसफर कर देगा। और सीजीएम ने कोई स्टैंडिंग ऑर्डर कर रखा है कि इस तरह के मामलों में फला कोर्ट, फला मजिस्ट्रेट की कोर्ट से फला मजिस्ट्रेट की कोर्ट में केस जाएगा, तो वो सीजीएम के ऑर्डर के अधीन रहते हुए दूसरे मजिस्ट्रेट के पास भेज सकता है। तो अब ये जिसके पास भेजा गया है वो क्या गया है, यदि उसको वास्तव में वो एम्पावर्ड है, उसको अधिकारिता है, उसको उतने के लिए सशक्त है, तो क्या कर सकता है, वो सू जैसे सीजीएम के पास आया, सीएम सीजीएम क्या कर सकता है, उसका ट्रायल खुद सक, खुद कर सकता है या अपने सबऑर्डिनेट किसी मजिस्ट्रेट को उसको ट्रांसफर कर सकता है। तो ये 322 में है कि मजिस्ट्रेट को ये लगना चाहिए कि इस केस का डिस्पोजल वो नहीं कर सकता या इस केस का डिस्पोजल में न तो उसका ट्रायल के द्वारा निपटा सकता है, नहीं कमिट करके उसको भेज सकता है। तो इस तरह की परिस्थितियों के लिए 322 में रेमेडी है। फिर 323 में यह है कि इंक्वायरी या ट्रायल हो रहा है और उसके मध्य में, तो यहाँ पे डिपेंड ये करता है कब, तो इंक्वायरी या ट्रायल चल रहा है लेकिन जजमेंट पे साइन नहीं हुआ है। यहाँ पे आया साइन वर्ड आया कि जजमेंट पे सिग्नेचर नहीं किया है।
लेकिन उसको अभी साइन नहीं किया है, तो उस स्टेज तक जाके मामला वो केस को कमिट किया जा सकता है 323 में। तो ये 323 का आपका प्रोविजन है। 324 एक स्पेशल प्रोविजन की बात करता है, इसमें भी एक तरह का कमिटल है, लेकिन ये कमिटल का नेचर बहुत ही स्पेसिफिक है। ये बात करता है चैप्टर 12 और चैप्टर 17 ipc की, अध्याय 12 और अध्याय 17 का यदि कोई अपराध है। अध्याय 12 का मतलब कि दो सौ एक, दो सौ इकतीस से लेके दो सौ, दो सौ तिरसठ ए तक, तो ये वो मामले हैं जिसमें सिक्के या स्टैम्प से रिलेटेड कोई ऑफेंस हुआ है। तो इसमें इसका 324 का जिस्ट ये है कि ये चैप्टर 12 या 17 में जो अपराध है, चाहे सिक्के का, स्टैम्प का या प्रॉपर्टी के अगेंस्ट, जो चैप्टर 7 है वो आपका 379 से लेके और चार सौ बासठ तक जाता है। तो वो ऑफेंसेज अगेंस्ट प्रॉपर्टी, चोरी और एक्सटॉर्शन, रॉबरी, डकैती, ये सब के मामले हैं, तो उससे रिलेटेड प्रॉपर्टी है। उनमें यदि किसी में ये आदमी को कन्विक्शन हो चुका है पहले और उसी तरह का मामला फिर आ गया और मजिस्ट्रेट को ये दिखा कि साहब इसको 3 साल या 3 साल से अधिक की सजा ऑलरेडी पहले हो चुकी है इसी तरह के मामले में, और उस मजिस्ट्रेट को लगता है कि ऐसे कंडीशन में इसका ट्रायल उसके द्वारा नहीं किया जाना चाहिए, उसको पावर नहीं है, तब वो ट्राइबल बाय मजिस्ट्रेट का मामला है तो सीजीएम के यहाँ, और ट्राइबल बाय सेशन, सेशन का मामला है तो सेशन में केस को कमिट कर देगा। अब यहाँ पे जब ये कमिट होगा तो ये भी ध्यान रखना है कि एक से अधिक मुलजिम है तो सारे मुलजिम भेजे जाएँगे, अनलेस कि उनमें से कुछ को डिस्चार्ज न किया गया। यानी कि डिस्चार्ज के नियमों के अधीन यदि कोई डिस्चार्ज हो सकता है या कोर्ट ने डिस्चार्ज किया है तो उनको नहीं भेजा जाएगा, वो तो निकल गए, फाइनली उनके लिए ऑर्डर फाइनल हो गया। तो 324 में आपको ये प्रोविजन मिलता है। 325 एक ऐसा है जो अपने आप में कंप्लीट फिगर नहीं है और CrPC में ये एक तरह से कमी है बहुत बड़ी, और एक एनामली भी है।
कि जो ये प्रोविज़न है कहीं ना कहीं बिल्कुल जाके अधूरा सा दिखता है। क्या है कि आपने देखा सेक्शन 28 और 29 में दिया गया है कि जज और मजिस्ट्रेट साहबान जो है कितना पनिशमेंट दे सकते हैं। अब सेशन जज हैं, एडिशनल सेशन जज हैं, तो फांसी तक की सजा दे सकते हैं। उनसे नीचे वाले जज साहब हैं वो 10 साल तक की सजा दे सकते हैं। लेकिन मजिस्ट्रेट साहब में जो सबसे बड़े मजिस्ट्रेट साहब हैं, सीजीएम साहब, वो सात साल से अधिक सजा नहीं दे सकते। लेकिन ट्राइबल बाय मजिस्ट्रेट में का जो शेड्यूल में सारणित दिया गया है, चार्ट दिया गया हुआ है, उसमें आप देखिए कुछ ऑफेंसेज ऐसे हैं जो जिनका विचारण मजिस्ट्रेट तो करेगा, लेकिन उसमें जो पनिशमेंट है वो मैक्सिमम पनिशमेंट उनके उस सेक्शन 29 में दिए हुए अधिकार सीमा से ज़्यादा है, और उनको लगता है कि वो उसको इसको तो कोई रियायत नहीं देना चाहिए, इसको तो जो सबसे कठिन वाला है, सबसे ज़्यादा वाला, वही सज़ा देनी चाहिए। तो क्या करेंगे, जब उनको पावर नहीं है तो उतना दे नहीं सकते, तो मामला भेजना पड़ेगा। तो कहाँ भेजना पड़ेगा? तो मजिस्ट्रेट के लिए सबसे बड़ा मजिस्ट्रेट सीजीएम है, तो वो सीजीएम तक जाएगा। अब मान लो कि 326 का केस है, 409 का केस है, 326 ipc या 409 ipc, तो आप देखिए इसमें आजीवन कारावास तक है। चार सौ सड़सठ अड़सठ है, आप देखिए उसमें आजीवन कारावास तक है। तो अब लेकिन उनका विचारण मजिस्ट्रेट के द्वारा होना है, तो वो भेजे तो किसके पास भेजे? अब फर्स्ट क्लास मजिस्ट्रेट है, मान लो एसीजीएम फर्स्ट है कहीं के, या एमएम है, तो वो सीएमएम तक भेजेंगे। तो अब क्या है कि वो भेजे सीजीएम साहब के पास, तो अब सीजीएम साहब भी 326 में लाके उसको आजीवन कारावास तो दे नहीं देंगे। तो अब यदि सीजीएम को लगे तो वो क्या करेंगे? तो CRPC में कहीं प्रोविजन नहीं है, और इसको आप ढूंढिए कहीं नहीं मिलेगा। तो फिर ये आपको कहीं ना कहीं इसमें जज मेड LAW जो है, जुडिशियल इंटरप्रिटेशन है, इसमें जाना पड़ता है। और स्टिल आज की तारीख तक लोग इसको बहुत क्लियर नहीं रहते हैं। तो फिर इसमें ये भेजा जाता है वहाँ पे सेशन में भेजा जाता है, फिर सेशन डिसाइड कर। बट प्रोविजन यदि पूछ लिया कि दिखाओ तो कहाँ से दिखाएंगे, नहीं दिखा पाएंगे। तो ये है कमी। अब ये भविष्य में अभी CRPC कुछ संशोधित होने वाली शायद कभी हो जाए। तो अभी आज की तारीख में 325 में ये प्रोविजन होने के बावजूद यहाँ पे ये कुछ कमी है। अब आप ये देखिए कि 325 में क्या हुआ कि 325 में आप ये देखिए कि कब आता है कि जो मजिस्ट्रेट भेजता है उसके सामने evidence सारा रिकॉर्ड हो गया, उसने सुन भी लिया दोनों पार्टी को, और ये पाता है कि हाँ ये दोषी है, अपराधी है, इसको कन्विक्शन किया जाना चाहिए। लेकिन जो पनिशमेंट वो ग्रेटर पनिशमेंट देना चाहता है उसका देने का उसको पावर नहीं है। तो 325 में दो तरह की स्थितियाँ हैं, एक other than second class magistrate की बात करता है और एक यूँ ही केवल सेकेंड क्लास मजिस्ट्रेट। तो सेकेंड क्लास मजिस्ट्रेट को आप देखिए एक सेक्शन 106 की बात आती है। 106 में होता है कि जब कन्विक्शन होल्ड किया जाता है तो उस पर कुछ उससे बांड लिया जा सकता है कि तुम पीस को मेंटेन रखोगे, तो लोग शांति बनाए रखने का उससे बांड लिया जा सकता है, बंद पत्र लिया जा सकता है। तो वहाँ पे आप देखिए कि वो पावर जो है सेकेंड क्लास मजिस्ट्रेट को नहीं है, वो फर्स्ट क्लास मजिस्ट्रेट और ऊपर वाले जजेस को है, सेशन जजेस को। तो सेकेंड क्लास मजिस्ट्रेट के लिए वहाँ पे 106 में यदि वो कोई कार्रवाई करना चाहता है तो फिर इसी में इसको सीजीएम के पास भेजना पड़ेगा और सीजीएम से नीचे वाले मजिस्ट्रेट को सीजीएम के पास भेजना पड़ेगा। अब जब सीजीएम के पास आएगा तो ऐसा नहीं है कि केवल वो क्वांटम ऑफ पनिशमेंट पे ही सुनेगा, वो चाहे तो उसमें evidence भी ले सकता है, जिन लोगों का बयान हो चुका है उनको फिर से बुला सकता है या कुछ एडिशनल evidence भी कर सकता है पेश करने के लिए, और फिर उसको सुनने के बाद वो उसको डिसाइड कर सकता है अधिक देना है कि नहीं, और यदि नहीं लगता है तो जो है वो पनिशमेंट नहीं देगा बड़ा होकर, और उसको फिर से डिसाइड करने के लिए इनके पास भेज देगा। तो ये आपका 325 में, 326 तो बात कर में आए, 325 काफ़ी इंपॉर्टेंट सेक्शन है, ध्यान से देख लीजिएगा आप लोग। अब तीन सौ तीन सौ छब्बीस में आप देखे हैं कि भाई जजेस भी पब्लिक सर्वेंट हैं, उनका भी ट्रांसफ़र होता है, वो भी ह्यूमन बीइंग है, कभी-कभी कोई कंटिजेंसी भी हो जाती है, तो उनकी जगह पे दूसरा पब्लिक पोस्ट है, प्रिजाइडिंग ऑफिसर की पोस्ट खाली नहीं रहती है जनरली, तो यदि वो वैकेंट नहीं है कोर्ट तो कोई ना कोई प्रिजाइडिंग ऑफिसर होगा, तो जो एक की जगह पे दूसरा आता है उसी कंटिन्यूटी में उसको केस को आगे कंटिन्यू करता है। तो उसी कंटिन्यूटी के लिए 326 का प्रोविजन है कि एक मजिस्ट्रेट ने या जज ने कुछ सुन लिया है, कोई कार्रवाई बढ़ा दी है, फिर उसका ऐसी स्थिति आती है कि उसका यूज नहीं कर सकता अपने पावर का उस कोर्ट में, ट्रांसफर हो गया, बर्खास्त हो गया, सस्पेंड हो गया, बीमार पड़ गया लंबी पे। तो कहने का मतलब ये है कि कोई दूसरा उसकी जगह पे आता है और ये अपना यूज नहीं कर सकता, तो उसका सक्सेसर हो गया। तो जो सक्सेसर आएगा वो पदेन वो, वो पहले वाले के पावर को एक्सरसाइज करेगा और आगे को प्रोसीड करके अपनी कंप्लीट करेगा। और दूसरा ये जब सक्सेसर आता है तो उसका हाथ बंधे नहीं हुआ है कि पहले वाले जो किए हैं उनकी तरफ देख नहीं सकता, यानी कोई गवाही हो चुकी है। तो ये यहाँ पे 326 में एक और पावर दिखता है कि बाद वाला जो मजिस्ट्रेट है ये इसको उचित लगे तो जो ऑलरेडी एग्जामिन है उनको भी फिर से बुला के एग्जामिन कर सकता है। तो तीन, तीन सौ और छब्बीस में ये है, ये तो ये ट्रांसफर वाले केसेज में भी है। तो अब ये 326 तो ये, ये है कि पद के बाद जो दूसरा आदमी आएगा उस पद को संभालेगा, इस जनरल कॉन्सेप्ट पे काम कर सकता है। ट्रांसफर हो गया तो जो दूसरा आएगा ट्रांसफर ही वो उसको संभालेगा। लेकिन 326 की मदद तो वहां पे नहीं मिलती है समरी ट्रायल में, या उन उस तरह 322 में जहां पे प्रोसीडिंग रोक दी गई है तो वहां उस कोर्ट में एक ने प्रोसीडिंग रोक दिया है और दूसरा आ गया तो वो अब इस्तेमाल नहीं करेगा। अब उस पहले वाले के हिसाब से उसको ट्रांसफर करना पड़ेगा ही सीजीएम के मामले को, तो इसलिए 322 भी नहीं होगा। फिर 325 में भी यदि उसने केस को कमिट कर दिया है, आर्डर कर दिया, तो अब आके ऐसा नहीं करेंगे कि आप उसको अब विड्रा कर लेंगे। इसलिए कि क्रिमिनल LAW में एक कॉन्सेप्ट है, बेसिक कॉन्सेप्ट है कि criminal court has no power to review their own orders.
आपराधिक न्यायालयों को पुनर्विलोकन का अधिकार अब नहीं होता है, यानी अपने आदेश को रिव्यू नहीं कर सकते। तो 326 में ये आपका प्रोविजन हो गया। अब 327 में, 327 क्या कहता है कि 327 में ही ये प्रोविजन है। सेक्शन पूछता है कभी-कभी कि कोर्ट टू बी ओपन, ये प्रोविजन कहाँ है, तो 327 में। क्या है कि ये ऑफेंस, अपराध समाज के विरुद्ध होता है, और जब समाज के विरुद्ध होता है, अपराधी के विरुद्ध प्रक्रिया जब प्रारंभ हो जाती है न्यायालय में, तो इसी नाते समाज को भी अधिकार रहता है कि वो भी आके वहाँ पे देख सकती है, दर्शक दीर्घा में आ सकती है, सुनने आ सकती है, देखने आ सकती है, जानने आ सकती है। तो इसीलिए 327 कहता है कि ये जो क्रिमिनल कोर्ट होगी ओपन कोर्ट होगी, यानी वहाँ एक्सेस सबका होगा, पब्लिक का। लेकिन यदि सबका एक्सेस दे दिया, एक साथ 500 लोग एक कोर्ट रूम में तो आ नहीं जाएँगे। तो इसलिए कहा जितने आसानी से कोर्ट रूम में आ सके, जितना कन्वीनियंट ढंग से हो सके। तो जब कन्वीनियंट कितना हो सकता है इसको कौन तय करेगा, तो जज साहब, कोर्ट में जो प्रिजाइडिंग ऑफिसर हैं, जज हैं, वो तय करेंगे। तो इसीलिए ये सेशन ये भी कहता है कि वो इसको रेगुलेट कर सकता है, यानी कितने लोग रहेंगे ये वो तय कर सकता है, कितने लोग रहेंगे तो कितने लोग नहीं रहेंगे ये भी तय कर सकता है। स्पेसिफिक भी वो तय कर सकता है कि नहीं ये फला आदमी हमारे कोर्ट में नहीं रहेगा, या ये कि जिसको पुकारा जाएगा वही आएगा। तो ये सारे power by virtue of open court और उसके regulation के नाते से 327 में प्रोविजन दिया। लेकिन कुछ ऑफेंसेज ऐसे होते हैं जो समाज के विरुद्ध तो माने जाते हैं, लेकिन वो सील से रिलेटेड होते हैं। जैसे कोई विक्टिम है रेप की, तो जिस तरह से मोड मैनर में वो सब किया गया है, वो सारे चीज़ें पब्लिकली करने पे हास्यास्पद स्थिति हो, स्थिति हो सकती है। इसीलिए CRPC में ये भी प्रोविज़न कर दिया गया है कि रेप जो डिफरेंट टाइप के हैं उनका प्रोसीडिंग जो होगा इन कैमरा होगा, यानी बंद कमरे में होगा। और बंद कमरे में जब प्रोविजन CrPC ने बना दिया या किसी स्पेशल act ने, तो उसका उल्लंघन नहीं किया जा सकता। अब किसी ने बंद कमरे की कार्रवाई को बाहर निकाल दिया तो क्या होगा, तो एक अलग ऑफेंस हो जाएगा। तो बाहर निकलने के लिए मटेरियल यानी पेपर भी, न्यूज़पेपर भी नहीं कर सकता है कि हमारे जो है ये ये फ्रीडम ऑफ प्रेस है इसलिए हमारा फंडामेंटल राइट है तो इसको करें। नहीं, हमारे यहाँ प्रोसीजर इस्टेब्लिश बाय LAW है और जो नेचुरल जस्टिस है उसके हिसाब से भी, तो कहीं पे बिना परमिशन से आप बंद कमरे की प्रक्रिया को बाहर नहीं कर सकते। कोर्ट परमिट करती है तो ऐसे मामले में उसकी पहचान को गुप्त रखते हुए प्रोसीड करने की बात कर सकती है। तो इस तरह से देखते हैं कि ये चैप्टर हम लोग ये पूरा कर दिए। तो यही मोटी चीज़ें हैं। अब इन पे यदि किसी को कोई क्वेश्चन हो तो बताइए। अब नेक्स्ट क्लास में देखते हैं अभी आ, कब हम स्टार्ट कर पाते हैं हम लोग। तो जो है ये है। तो अभी आज का आप लोग का अटेंडेंस काफ़ी कम रह रहा है। बाद में क्लास को देखने में होता है कि आप ग्रैस्प तो करते हैं, लेकिन जो माइंड का नेचुरल कोर्स होता है कि क्वेश्चन या जो बात सामने आ रही है उसका अगला स्टेप क्या होगा, तो यानी माइंड को एक्सरसाइज करने का ज़्यादा अपॉर्चुनिटी तब होता है और चीज़ें ढंग से बैठती है। तो जो सीरियस लोग हैं उनको एटलीस्ट क्लास में, LIVE क्लास में वो होना चाहिए। और ये मेरी कोशिश है कि आप लोगों को सहज ढंग से चीज़ें वो किया जा सके, जो ज़रूरी चीज़ें हैं उसको सही ढंग से आप, आप वो करें। क्योंकि देखिए, जो करो मन लगा करो, एट ए टाइम आप इन्वॉल्व हैं, आप टाइम दे रहे हैं, जब भी दें तो उस टाइम को भरपूर यूज़ करने की ज़रूरत है, फुल कैपेसिटी के साथ करने की ज़रूरत है। CrPC लेंदी है, टाइम ज़्यादा लग रहा है, सरसरी तौर पे निपटाई जा सकती है, लोग बेरक्ट को का वाचन कर सकते हैं तब भी कोर्स कंप्लीट हो सकता है, लेकिन फिर वो बात नहीं आ पाएगी, क्योंकि आज जो एग्ज़ाम का पैटर्न है और जो कंपटीशन का लेवल है और जितना मटेरियल आपको अवेलेबल है, तो कंपटीशन टफ होता जा रहा है, तो शार्पनेस नहीं रहेगी तो आप एग्ज़ाम को कैसे हैंडल करना है ये नहीं कर पाएंगे। आपको इंटरव्यू में यदि कुछ सवाल टेक्निकल आ गया तो कैसे, ये तो कभी सुना है, देखा है, बातचीत हुआ है। अभी यहाँ ये भी अपॉर्चुनिटी है कि हम लोग कन्वर्सेशन कर सकते हैं और जो है कोई दिमाग में जिज्ञासा है तो उसका समाधान कर सकते हैं। ठीक है, तो अब नेक्स्ट क्लास देखते हैं कि ना हो तो बेल पे आते हैं, बेल स्टार्ट करते हैं। हालांकि अभी इसके बाद वो कंटेम्प्ट वगैरह से रिलेटेड प्रोविज़न है वो भी पूछता है, बट बड़े बड़े चीज़ें कर लेते हैं, बेल पे आते हैं नेक्स्ट क्लास में, तो आप लोग देख के आइए। तो अभी ठीक है, समझ में आ रहा है आप लोगों को? चलो ठीक है, थैंक यू एवरीबॉडी।